आज के वीडियो में हम एक साथ में 5 टॉर्ष का रिव्यू करने वाल हैं दोस्तों ये सभी टॉर्ष एक से एक टॉर्ष है और देख सकते हैं ये कितना बड़ा है और इसी तरह से इंका काम भी बहुत ही बड़ा है और ये सभी जो टॉर्च हैं वो कम दामों पे उपलब्द हैं जो आप 1000-1500 रुपिय तक में इस टॉर्च को खरीच सकते हैं तो दोस्तों अज इन सभी टॉर्च का बारी-बारी से हम रिव्यू करने वाले हैं और हाति को इस तरह से विश्रन कर रहे हैं और हातियों की बड़े छुंड छेत्र में मौझूद होने के कारण बहुत से दुरगटनाई भी घटित हो रही है और जो किसान है वो चिन्तित है अपने फसल को अपने घर को अपने जानमाल को बचाने के लिए जो ग्रामिन जन-जिवन है दिन के उजाले में तो हती आसानी से दिख जाते हैं और रात के घने अल्धिरे में हम हाती को देख नहीं पाते हैं और दुरगटनाए घटित होती है हम सभी कम दामों पे एक अच्छा टॉर्च लेना चाहते हैं और अपने पास रखना चाहते हैं तो दोस्तों आपके इन ही सभी सवालों के जवाब के लिए आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और आज मैं एक साथ में पांच टॉर्च लेके आया हूँ जो आपको दिखाने वाला हूँ और आप फुद भी देख के इसे समझ सकते हैं और अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो सिली रंगामाटी रोड के बारेंदा पेट्रोल पम के सामने एक दुकान है किनू इलेक्रोनिक के नाम से वहाँ पे आप इस टॉर्च को परचेज कर सकते हैं तो बारी बारी से दोस्तों अब मैं टॉर्च का रिव्यू करने वाला हूँ तो सबसे पहले मैं अपने पसरिता टॉर्च जो एंड स्लाइट का तेज़स सकती है उसे ओपन करने वाला हूँ यह एक ट्रस्टेड टॉर्च है और इसका यूज मैं पहले भी गर चुका हूँ इस टॉर्च में बहुत सारी खासियत है जो मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए सबसे पहले मैं इस टॉर्च को ओपन करके दिखाता हूँ बहुत ही सिम्पल सा पेकेट में यह आता है पर यह जितना सिम्पल दिखाय देता है इसका काम उतना ही पोपुलर है और बहुत अच्छा इसका प्रफरमेंज रहता है इसके साथ में हमें एक चार्जर मिल जाता है और यह टॉर्च आप देख सकते हैं दमदार लुक के साथ में पर एक बहुत ही light weight के साथ में यह torch आता है इसका weight बहुत ही कम है बाकि आपने जितने भी torch यूज किये होंगे सभी torch से इसका weight है वो काफी light रहता है और हलका होने के कारण इसे आप आसानी से carry कर सकते हैं और इसका जो बेकप है वो भी काफी अच्छा रहता है और इसका फोकस जो है वो बहुत ही ब्राइट और दूर तक जाता है साथ ही बहुत से लोग यह पूछते हैं कि इससे भी ज़्यादा ब्राइट टोर्चे समय मिल जाते हैं पर हम तेजस सी क्यूंँ यूज करें, तो तेजस सक्ति में खासीत है कि ये फोक काटा है, जो कोआसा होता है, उस घने कोहरा में भी आप इस टॉर्च को यूज कर सकते हैं, और असानी से इस से हाथी दिख जाता है, और एक सफिसेंट डिस्टेंस पर हमें हाथी दिखता है, तो देख सकते हैं यह किस तरह से टॉर्च है इसका स्विच यहां पर दिया हुआ रहता है जो अभी कबर किया हुआ है इसी के साथ दोस्तों यह टॉर्च जो है वो बहुत आसानी से किसी भी दुकान पर मिल जाता है और इसका पारा भी आप देख सकते हैं और इसका जो हेड है वो बड़ा होने के कारण फोकस भी ज़्यादा है दुसरा है हमारा ये ग्लोबिन का टोर्च ये मार्केट में इस बार नहीं आया है और एंड्सलाइट के टक्कर में ये टोर्च भी अभी चल रहा है इसका जो पारा है उसे भी आप देख सकते हैं और हेड भी इसका काफी बड़ा है पर ये तेज़ा सकती से थोड़ा सा वेट में ज्यादा होता है पर इसका भी यूज आप कर सकते हैं उसके बाद एक टोर्च भी आया है मार्केट में 24 एनर्जी नाम का कमपनी इसे लॉंच किया है और इस टोर्च को भी आप देख सकते हैं ये भी एक बड़ा टोर्च है और इसे भी आप यूज में ले सकते हैं पर इसका वेट भी थोड़ा सा ज्यादा रहता है और इसका हैंडल कुछ इस तरह से नई लुक पर आया हुआ है जिसका वीडियो मैंने पहले भी बनाया था और इसका जो फोकस है वो देख सकते हैं काफी ब्राइट है और वेक अप भी अच्छा खासा इसमें आ जाता है यह दमदार लुक के साथ में यह टॉर्च आता है इसका बोडी प्लास्टिक और एलमुनियम का बना हुआ होता है तो यह भी काफी दमदार टॉर्च है अब मैं इन सभी के साथ में आपको एक दुसरा टॉर्च दिखाने वाला हूँ यह टीन टॉर्च आप देख किते हैं आप मैं चौन्था टॉर्च आपको दिखाता हूँ यह टॉर्च ग्लोविन कमपनी का है और इसे सुल्तान के नाम से जाना जाता है यह भी सिरीज में आया हुआ है इसे भी आप यूज़ कर सकते हैं इसके बाद में एक टॉर्च आया है अनलाइट कमपनी जो की एक पॉपुलर कमपनी है और बहुत ही सस्ते दामों में एक अच्छी किफाइती दामों में यह टॉर्च उपलब कराती है तो इस टॉर्च को भी आप यूज़ कर सकते हैं यह इसका हेड देख सकते हैं और पारा देख सकते हैं काफी बड़ा है यह सभी जो टॉर्च है इनके प्राइस के बारे में अब हम बात करते हैं इन सभी टॉर्च में दोस्तों सबसे सस्ता जो टॉर्च है वो अनलाइट का टॉर्च है जो फस्ट में देख सकते हैं ये साड़े नो सो हजार रुपिया में आपको मिल जाएगा उसके बाद में ये 24 एनरजी का जो टॉर्च है वो तक्रिबन ग्यारस रुपिये में उपलब्द है उसी परकार से ग्लोबिन का टॉर्च आपको 1200 में मिल जाएगा जो सुल्तान है उसका भी प्राइस 1300 के असपास है और जो एंड स्लाइट का तेज़स है वो 1400 के असपास आपको यहां पर मिल जाएगा यह काफी कीफाईती दामों में है आप उनलाइन में भी इसे सर्च कर सकते हैं और अगर आप इसे लोकल दुकान से लेना चाहे तो आप यहां पर आ के ले सकते हैं या अपने छेतर के दुकान में भी इसे ट्राइ कर सकते हैं इन सभी टॉर्च के साथ में आपको वारेंटी मिलती है और तकरिपजा छे महिने की वारेंटी सभी टॉर्च में उपलब्द है और यहाँ जो दुकान है वहाँ पे आप इन टॉर्च को रिपेयर भी करवा सकते हैं अगर वाइद वे इन में कुछ भी खराबी आती हैं तो आप दुकान में इसे आके रिपियर करवा सकते हैं, यह एक प्लस पॉइंट है, ओनलाइन पर यह सुविदा नहीं रहती है, इसलिए लोकल जो दुकान है वहां से खरिदारी करना ज्यादा बेटर रहता है, तो अब हम इन टॉर्च को अपने प्राइस के हिसाब से सजाते हैं, और यह देख रहे हैं, कुछ इस तरह से इनका प्राइस है, तो सबसे कम दम में आपको यहां पर ओनलाइट का तॉर्च मिलेगा, और सबसे हाई रेंज पर आपको एंड स्लाइट का तेजस मिलेगा, अगर आप भी हाती से अपना बचाव करना चाहते हैं, अगर आपक अच्छे टॉर्च की तलास में हैं, तो एक बार इन टॉर्च को ट्राइ करके देखें, इन सभी टॉर्च में आपको अच्छा काम मिलेगा, इन सभी का काम बहुत ही अच्छा है, और परफोर्मेंस के हिसाब से यह सभी अच्छे टॉर्च हैं, इनका यूज भी अच्छा ह बेटरी वेकप भी अच्छा है आप 3-4-5 घंटे तक इसे यूज कर सकते हैं और इनकी प्राइस के हिसाब से और क्वालिटी के हिसाब से भी यह जो टाइमिंग है वो डिपेंड करता है कि आप किस क्वालिटी का टॉर्च ले रहे हैं लेकिन फिर भी अगर आप रफली भी य इन टॉर्च चल जाता है और चार्जिंग टाइम भी बहुत कम है इन टॉर्च में और ज्यादा देर तक यह टिकते हैं और इनका जो बोडी है वो भी काफी अच्छा है इसलिए थोड़ा बहुत यह चोट को भी साहन कर सकते हैं दोस्तों अगर आप भी इस तरह के वीडिय देखना पसंद करते हैं और हाती से जुड़ी हुई जानकारिया हाती से बचाओ की जानकारिया अगर जानना चाहते हैं तो इस चैनल को सस्क्राइब जरूर करें और अगर आज का वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें अगर आप भी इस तरह के टॉर्च के जरूर बताएं हम इस चैनल पे रेगुलर हाती से जुड़ी हुई जानकारिया अपलोड करते हैं और हाती से बचाओ के नए नए तरीकों को ग्रामिनों को बताते हैं जिससे आप अपने जानमाल की जो छती है उसको रोक सकते हैं अपनी जान बचा सकते हैं यह हम अभी तेजस को इस्तमाल कर रहे हैं आप भी इस तरह के टॉर्च लेकि अपना बचाओ कर सकते हैं पर सभी से मैं इहीं निवेदन करूंगा कि हाती से धूर रहे हातियों के साथ छेड़ छाड़ ना करें धन्यवाद